फाइनली Realme ने अपना एक और नया स्मार्टफोन Realme 12x 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ मोटोरोला कंपनी का popular smartphone Moto G34 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में वन थाउजेंड रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ Realme के 12x 5G को बारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ moto G34 5g को सिर्फ ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं, जो कि moto G34 5g के पास एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि वन थाउजेंड रुपीज कम खर्च करने के बावजूद भी आप लोगों को एट जी बी रैम वाला वेरिएंट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। एक तरफ मोटो का G34 5g पहला ऐसा स्मार्टफोन जिसमें कम से कम प्राइस में भी आप लोगों को Qualcomm Snapdragon 695 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के 12x 5G में MediaTek का Dimensity six one double zero plus का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो इन दोनों स्मार्टफोन में इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि एक तरफ Realme के 12x 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फोर लैक्स एटीन थाउजेंड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ Moto G34 5g का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फोर लैक्स थर्टी सेवन थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में 30 मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ moto G34 5g का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ Realme के 12x 5g का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड निकल के आता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ Moto G34 5G में 6.5 इंच की एच डी प्लस पांच होल वाली I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के 12x 5G में 6.67 इंच की फुल एच डी प्लस पांच होल वाली I P S display देखने को मिल जाती है। और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि Moto G34 5G का सिर्फ एक ही माइनस पॉइंट है कि आप लोगों को सिर्फ एच डी प्लस डिस्प्ले ही देखने को मिल जाती है। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो प्राइस में डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर इन दोनों स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप में इतना ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। एक तरफ Moto G34 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर एफ वन पॉइंट एट aperture देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वही दूसरी तरफ Realme के 12x 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर एफ वन 0.8 अपर्चर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। एक तरफ कम प्राइस होने के बावजूद भी moto G34 5G में डुअल वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जबकि Realme के 12x 5G में डुअल वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। सेल्फी कैमरे की अगर बात करी जाए तो कम प्राइस होने के बावजूद भी खासकर सेल्फी के मामले में भी बेटर हो जाता है मोटो का G34 5G। 16 megapixel का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर f2.4 aperture देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के 12x 5G में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसका अपर्चर f2.1 aperture देखने को मिल जाता है। वही एक तरफ moto G34 5G में आप लोगों को डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जबकि Realme के 12x 5G में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए तो एक तरफ moto G34 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 20 वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के 12x 5G में भी 5000 mAh की 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 45 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी कम से कम प्राइस में एट जीबी रैम वाला नया ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो, डिस्प्ले की क्वालिटी से कंप्रोमाइज कर सकते हो, तो मैं आप लोगों को अभी भी रिकमेंड करूंगा कि आप लोग वन थाउजेंड रुपीज कम खर्च करके moto G34 5g को ही बाय करें। पर अगर आप लोग डिस्प्ले की क्वालिटी से कंप्रोमाइज नहीं करना चाहते हो, एक अच्छा ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो, तो अपने प्राइस में Realme का 12x 5G भी बेटर है।